हेलो एवरिवन आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 ऐसे स्टॉक जिन्होंने रिसेंटली एनाउंस कर दिया अपने स्टॉक बोनस, स्टॉक स्प्ली एंड डिविडेंट को तो चले दोस्तों वीडियो को स्टार करते हैं हमारा पहला स्टॉक है 40 स्मलार ओस्पिटल लिमिटेड जिसका करेंट प्राइस अभी 98 रुपीज पर ये ट्रेट कर रहा है इन्होंने डिविडेंट का एनाउंसमेंट कर दिया है 40 रुपीज पर शियर का इन्होंने एनाउंसम से ज़्यादा ये डिविडेंट देखने को हमें मिल रहे है हमारा अगला स्टॉक है Aster DM Healthcare Limited जिसका करेंट प्राइस अभी 520 रुपीज पर ये ट्रेट कर रहा है इन्होंने डिविडेंट का एनाउंसमेंट कर दिया है 118 रुपीज पर शियर का इन्होंने एनाउंसमेंट कि 23rd of April कोई अपने सारे इन्वेश्टों को डिविडेंट का बेनिफिट देंगे हमारा अगला स्टॉक है अनूप Engineering Limited जिसका करेंट प्राइस अभी 3329 रुपीज पर ये ट्रेट कर रहा है इन्होंने स्टॉक बोनस देने का एनाउंसमेंट कर दिया है अपने सारे इन्वेश् इसका एक्स डे 23rd of April को ये एन्वेश्ट किया गया है तो अगर ये इनका बेनिफिट चाहिए इस्टॉक बोनस का तो आपको 23rd of April से पहले बाई करके इसका बेनिफिट उठा सकते हैं हमारा अगला स्टॉक है IFL Finance Limited जिसका करेंट प्राइस अभी 406 रुपीज पर ये करने का और जो कि इनका एक्स डेट एन्वेश्ट कर दिया है 23rd of April को ये अपने सारे इन्वेश्टों को इस राइट इस्टॉक का बेनिफिट देने वाले हैं हमारा अगला स्टॉक है हुत्मा की इंडिया लिमिटेड जो अभी 329 रुपीज पर ये ट्रेट कर रहा है इन्ह हमारा अगला स्टॉक है भारत विजली लिमिटेड जिसका करन प्राइस अभी 6761 रुपीज पर ये ट्रेट कर रहा है इन्होंने स्टॉक स्प्रीट का एन्वेश्ट कर दिया है 5 इस टू 10 के रेशियो में अगर आपके पास इसका पास सेयर है तो ये आपको स्प्रीट करके 10 सेयर में कनवर्ट कर देंगे और इसका जो एक्स टेट है वह है 24 अप अपरिल को ये अपने सारे इन्वेश्टों को स्प्रीट का बेनिफिट देने वाले हैं हमारा अगला स्टॉक है ICIC Securities Limited जिसका करेंट प्राइस अभी 710 रूपीज पर ये टेट कर रहा है इन्होंने डिविडेंट का एन्नाउस्मेंट कर दिया है 17 रूपीज पर शेयर का इन्होंने एन्नाउस्मेंट किया है जिसका एक्स टेट 26 अप अपरिल को अपने सारे इन्वेश्टों को डिविड का तो वो 26 अपरिल से पहले बाई करके इसका बेनिफिट उठा सकते हैं हमारा अगला स्टॉक है बानस फाइनेंस लिमिटेड जिसका करेंट प्राइस अभी 17.53 रूपीज पर ये ट्रेट कर रहा है हां दोस्तों ये एक पेनी स्टॉक शेयर है और इन्होंने राइट एक शेयर है तो आप एक शेयर के लिए हो जाएंगे राइट उश्यू उसे कहते हैं ये कंपनी के तरफ से आपको एक शेयर के लिए एक ऑफर करती एक अच्छे प्राइस में जो कि आप उसके लिए अगर एलिजबेल होंगे तो ये एक टेंडर के रूप में निकाला जाता है जिससे आप बाइ कर सकते हैं इसका एक डेट है 26 अप एपरिल यानि आपको अगर इसका बेनिफिट चाहिए होगा 25 अप एपरिल को बाइ करके इसका बेनिफिट उठा सकते हैं हमारा अगला स्टॉक है अलैं टास बैक इंडिया लिमिटेड इसका करेंड प्राइज अभ दिया है 30 April को अपने सारे इंवेश्टों को benefit देने वाले हैं तो जिने भी इनका dividend का benefit चाहिए इससे पहले यानि 29th of April से buy करके इसका benefit उठा सकते हैं हमारा अगला stock है निधी गरिनाइट लिमिटेड जिसका current price अभी 209 रुपीज पर ये trade कर रहा है इन्होंने भी stock bonus का announcement कर दिया अपने सारे इंवेश्टों के लिए 1 to 1 के ratio में अगर आपके पास इसका 1 share है तो आपको 1 share as a bonus आपको मिलेगा टोटर से हो जाएंगे आपके पास 2 share after stock bonus देने के बाद इन्होंने exit का announcement कर दिया है 2nd of April को ये अपने सारे इंवेश्टों को bonus का benefit देंगे हमारा अगला stock है भागी रदा chemical limited इसका current price अभी 1,888 रुपीज पर ये trade कर रहा है इन्होंने stock split करने का announcement कर दिया है 1 to 10 के ratio में that means अगर आपके पास इसका एक भी share है तो आपको ये split करके 10 share में convert कर देंगे और साथ हैं दोस्तों इनका जो exit हमें देखने को मिल रहा है वो है 2nd of April को ये अपने सारे इंवेश्टों के लिए benefit देने वाले हैं तो जीने भी stock split का benefit चाहिए होगा उससे पहले buy करके जो भी इसका exit है आप इसका benefit उठा सकते हैं तो आज के लिए दोस्तों हम इतना ही रखते हैं अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो इसे like और share करना ना भूले और आप हमारे अगर चैनल पे नए है तो इस नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरू दवारे थैंक यू दोस्तों